हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों ये काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम आ रही है MRP नेगेटिव स्टॉक। एक अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है इस पे इस तरह की किसी ने प्रॉब्लम शेयर करी थी यूट्यूब मनमोहन के नाम से, और इनकी जो क्योरी थी ये आप देख सकते हो कि जैसे अगर ये बिल बनाते हैं, बिल बनाने के बाद इस तरह का जो एरर्स आता है और इसके बाद ये बिल को सेव नहीं कर पाते हैं। प्रॉब्लम आती है क्योंकि जैसे इन्होंने 10 आइटम या 15 आइटम ऐड कर लिए हैं, उसके बाद ये बिल को सेव नहीं करने देगा और इन्होंने लिखा है सेव करने नहीं दे रहा है। तो इसकी जो प्रॉब्लम है ये कब से स्टार्ट हुई है, जैसे Busy का 25.0 का जो नया अपडेट आया था उसके बाद से ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई थी। कारण ये है कि इसमें एक जो फीचर्स रहता है उसको उसको अलाउ करना पड़ता है, तब जाके आप इसका आ, मतलब ये जो एरर्स आ रहा है इससे आप बच सकते हो। तो इसकी जो प्रॉब्लम है किस वजह से आती है ये सारा एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो में। और इसका जो जवाब दिया है भोलेनाथ मित्तल करके हैं, ये पंजाब के हैं, और इन्होंने जो दिया है कॉन्फ़िगरेशन में वार्निंग अलार्म में नेगेटिव स्टॉक अलाउ कर दो। लेकिन ये जो जवाब दिया है ये वन टाइम के लिए सही है कि इन्होंने जैसे 10 आइटम या 15 आइटम ऐड कर लिए हैं, ये जो सिस्टम है, लेकिन ये गलत है कि अगर उसको नेगेटिव स्टॉक अलाउ आप कर देते हो तो आप जैसे कोई सा भी स्टॉक आपके पास नहीं है तब भी आप उसका बिल बनाओगे तो आपसे वो आपका जो सिस्टम है आपसे कुछ भी नहीं बोलेगा। वो जितना भी अगर 50 स्टॉक पड़ा हुआ है आप 1000 डालोगे तो वो एक्सेप्ट कर लेगा और उसका बिल बन जाएगा। तो ये आपको नहीं करना है। वन टाइम के लिए आप करके आपके बिल को आप सेव कर सकते हो, लेकिन ये लाइफ टाइम के लिए आपको ये जो अलाउ नहीं करना है, ये डिस अलाउ ही रखना है। जो नेगेटिव स्टॉक का है वो डिस अलाउ आपको रखना है। लेकिन ये जो प्रॉब्लम्स है इसका जो सॉल्यूशन है अलग जगह है, इसका सॉल्यूशन भी मैं आपके लिए बताऊंगा। और दूसरा है एक, ये भी अपना टेलीग्राम ग्रुप का मेंबर है और इनकी जो प्रॉब्लम थी एक बार मैं आपके लिए दिखा देता हूँ। हार्दिक के नाम से इस बंदे का नाम है और इन्होंने जो लिखा है किसी भी डीलर्स को पेमेंट करते हैं तो बैंक में से तो वो अमाउंट बैंक में प्लस हो रहा है। यानी इनका कहने का मतलब ये है कि अगर मैं किसी भी पार्टी का अगर पेमेंट करता हूं तो मेरे बैंक से पैसे लेस होने के बजाय बैलेंस बढ़ रहा है। तो मैंने इनसे पूछा है, मैंने इस, इनको जवाब दिया था लिमिट अकाउंट भी हो सकता है, उसमें अमाउंट बढ़ता है। तो दोस्तों फिर मैंने क्या किया है, इनका लेजर मंगवाया था।
भाई आप स्टेटमेंट भेजो, आपने कैसे एंट्रीज कर रखी है। तो मैंने ये हार्दिक के नाम से इनके पास जो लेजर मंगवाया था, एक बार मैं आपके लिए दिखा दूं। इनका ये लेजर है। लेजर में आप देख सकते हो कि यहाँ पे इन्होंने एक या डेढ़ लाख रुपए की जो भी लिमिट ले रखी है, तो ये लिमिट का पैसा अगर इस्तेमाल करने लग जाते हो तो यहाँ पे हमेशा क्रेडिट बताएगा। अगर आपका ओडी अकाउंट है, कोई लिमिट आपने बनवा रखी है, तो आपका जो भी पैसा रहता है, जैसे मान लो एक लाख रुपए की आपके लिए लिमिट दी है, तो लिमिट में क्या है आपके लिए, जैसे मान लो उसमें पचास हज़ार रुपये अगर आप इस्तेमाल करोगे तो वो सी आर दिखाएगा, सी आर दिखाएगा। उसके बाद अगर दस हज़ार रुपये का पेमेंट आपने और भी किसी के लिए कर दिया तो पचास हज़ार की जगह साठ हज़ार दिखाएगा। तो सीसी लिमिट में क्या है, अमाउंट जो क्रेडिट रहता है वो बढ़ता हुआ चला जाता है और ये पैसा पच्चीस हज़ार एक सौ बावन रुपये बैंक को देना है। लेकिन इन्होंने जो एंट्रीज कर रखी है, अब आप देख सकते हो कि पाँच तीन की जो एंट्री है, यहाँ पे क्या लिख रखा है, कैश विड्रॉल। यानी अगर विड्रॉल आप करोगे तो ये सी आर नहीं आएगा, ये आएगा यहाँ पे डी आर। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे कैश विड्रॉल कर रखा है तब भी सी आर कर रखा है, और कैश डिपॉजिट कर रखा है तब भी सी आर कर रखा है। तो या तो दोस्तों अगर आप जो भी कोई अकाउंटेंट है या कोई जो भी प्रोपराइटर जो भी होता है, तो उनको थोड़ा बहुत ये पता रहना चाहिए कि अपन एंट्रीज किस तरीके से कर रहे हैं। अब इसमें दोनों में से जो एंट्री है, या तो ये कैश डिपॉजिट है और ये विड्रॉल कर रखा है तो इसकी एंट्री गलत तरीके से कर रखी है। तो पहले तो आप लोगों को अगर अकाउंट्स का काम करते हैं तो आप लोगों को बैंक स्टेटमेंट मिलाना आना चाहिए। बैंक स्टेटमेंट की एंट्री किस तरीके से आपको करनी है, ये सारा सब कुछ प्रोसीजर एक सेपरेट जो कोर्स बनेगा उसमें आप लोगों के लिए बताया जाएगा, क्योंकि बहुत से लोग हैं डेबिट क्रेडिट नहीं समझते हैं, डेबिट के क्या, किसको डेबिट करूँ किसको क्रेडिट करूँ, तो ये चीज़ें बेसिक जो फंडा है वो तो आपको पता रहना चाहिए कि भाई जैसे मान लो आप पैसे निकलवा रहे हो तो किसको क्या करना है। आप पैसे निकलवाओगे बैंक में से, अगर पैसे निकलवाने हैं, जैसे आप विड्रॉल करोगे तो बैंक को आपको क्रेडिट करना है और कैश को आपको डेबिट करना है। लेकिन यहाँ पे क्या कर रखा है कि आपने कैश को तो क्रेडिट कर लिया और बैंक में डेबिट कर लिया, दोनों सिचुएशन में आपने यही कर रखा है। लेकिन ये जो एंट्रीज है ये वाली गलत है, और बाकी अगर सीसी है तो आपका बैलेंस बढ़ेगा। तो इतना थोड़ा बहुत जो नॉलेज है वो आपको होना ज़रूरी है। और आपका बैंक स्टेटमेंट जब तक आप नहीं मिलाओगे, सही से एंटर नहीं करोगे, तब तक आपका बैंक स्टेटमेंट नहीं मिलेगा। और ये मैंने पूछा भी था उनसे, बाकी उन्होंने बोला कि बैंक से तो कट गया, लेकिन बैंक तो आपका सिस्टमेटिक तरीके से चलेगा ना, क्योंकि आपकी एंट्रीज आपने गलत तरीके से कर रखी है। तो ये वाली जो दोनों एंट्रीज है, कैश विड्रॉल की ये एंट्री गलत है, ये आपके डेबिट में आएगी। उसके बाद आपने ऊपर की जो भी एंट्रीज कर रखी है वो भी आपने गलत कर रखी होगी, इस वजह से आपका अगर मान लो सीसी अकाउंट है तो आपका क्रेडिट में आएगा, सही है।
अगर आपके अकाउंट्स आप सही से नहीं मैच कराओगे तो आपका बैलेंस कभी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बैंक का बैलेंस तभी मिलेगा जब आप सही से एंट्री करोगे और आपका जो भी लेजर्स है, जो भी स्टेटमेंट है, आप महीने के महीने आप मिला सकते हो। तो इनकी प्रॉब्लम है, इनका सॉल्यूशन हो गया है, इन्होंने एंट्रीज गलत कर रखी है। और बाकी अगर इन्होंने लिमिट बनवा रखी है, जो भी अमाउंट की बनवा रखी है, तो आपको पता है कि लिमिट का पैसा आपके पास जैसे मान लो तेरह हज़ार रुपये आपने यूज कर रखे हैं, उसके बाद आपके बैंक से आप आठ हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये अगर किसी को पेमेंट कर देते हो तो आपका बैलेंस जो है बढ़ेगा। तो ये थोड़ा बहुत पता होना ज़रूरी है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो प्रॉब्लम थी अपनी, इसका जो सॉल्यूशन है आप लोगों को पता चल गया, क्योंकि ये इनका जो मैंने आ, मैंने सोचा कि लेजर मंगवाएंगे तब जाके पता चलेगा। वापस आ जाते हैं अपने ग्रुप पे, तो इनकी जो प्रॉब्लम है, किनकी, इनकी मनमोहन जी की जो प्रॉब्लम है, इनकी प्रॉब्लम है कि स्टॉक MRP नेगेटिव जाता है। और ये इसका जो जो सॉल्यूशन है मैं आपके लिए बता देता हूँ। इससे पहले मैं आपके लिए बताना चाहता हूँ कि ये जो अपना ग्रुप है account sure solution Busy accounting software के नाम से जो मैंने बना रखा है, इस पे जो जितने भी यूजर्स है तो इस ग्रुप के बारे में आप शेयर कर सकते हो और इसमें जो भी लोग जुड़ेंगे वो अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं और एक दूसरे की हेल्प से। मैंने यहाँ पे इसकी जो डिटेल भी दे रखी है कि एक दूसरे के सहयोग से आपकी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो और उसका सॉल्यूशन आप ले सकते हो। अब इनकी जो प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है और इसका क्या सॉल्यूशन है, खोल लेते हैं अपना Busy Software और यहाँ पे मैं एक बार आपके लिए दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो तो MRP Negitive Stock का जो आपके पास ये एक तरीके से वार्निंग आ रही है, तो ये किस वजह से आ रही है। फर्स्ट बात तो ये है कि मैंने अगर इस आइटम को चेक करता हूँ, जैसे सेलो पेन मैंने चेक किया तो मैंने परचेज कब किया था, परचेज किया था मैंने चौदह तीन को, चौदह तीन दो हज़ार बाईस को परचेज किया है। और मैं इसको सेल कब कर रहा हूँ, मैं इसको सेल कर रहा हूँ एक चार को, यानी अगर एक चार को मैं इसको सेल करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे जैसे मैंने क्वांटिटी डाली तो यहाँ पे ये MRP नेगेटिव बता रहा है। तो इसका जो फर्स्ट जो रीज़न है, जैसे ये तब नहीं बताएगा कि इस जो BG twenty one five point जो जीरो अपडेट आया था उसके बाद से ये एक की नहीं, मैंने कम से कम भी दस पंद्रह लोगों के लिए ये वाली प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता दिया है। लेकिन जैसे मान लो ग्रुप वालों को पता चल जाएगा, लेकिन जो भी ऑडियंस हैं उनको भी पता चलना चाहिए कि इसका सॉल्यूशन क्या है।
तो दोस्तों यहाँ से इसका सॉल्यूशन करने के लिए आपको यहाँ से अल्ट और एफ आपको प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पे फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इन्वेंट्री का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो MRP वाइज डिटेल का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डोंट अलाउ, तो यहाँ पे आपको कर देना है अलाउ। अलाउ जैसे आप करोगे यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ से सेव कर देना है। ठीक है, ये आपको करना है और यही इसका सॉल्यूशन है। बाकी जो आपके लिए बताया था कि भाई जैसे आप जो वार्निंग वाला जो ऑप्शन है इस पे आपको नहीं करना है, आप ओनली सेव करने के हिसाब से यहाँ से वन टाइम के लिए कर सकते हो, लेकिन वापस से आपको यहाँ पे वार्निंग पे यहाँ पे जैसे डोंट अलाउ का जो ऑप्शन हो रहा है तो इसको तो आपको ऐसे ही रखना है, नेगेटिव में आपको कभी भी स्टॉक नहीं बेचना है। अगर यहाँ पे नो एक्शन आप कर देते हो तो भी आपके प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी स्टॉक है, दस क्वांटिटी है और आपने जैसे आपके पास स्टॉक सही से नहीं है या फिर बढ़ा हुआ स्टॉक है, एक्चुअल में बढ़ा हुआ स्टॉक है, तो आप उसको कितना भी बेचोगे माइनस में चला जाएगा, माइनस में चला जाएगा और वो आपसे कुछ भी नहीं बोलेगा कि भाई आपका स्टॉक माइनस जा रहा है क्या है। लेकिन आप स्टॉक जो समरी चेक करोगे तो उसमें माइनस दिखाएगा। तो ये आपके लिए ये इसका सही सॉल्यूशन नहीं है। वन टाइम के लिए आप करके बिल को सेव कर सकते हो, उसके बाद वापस से इसको आपको सही कर देना है। अब दोस्तों मैंने आपके लिए बताया था कि एम एस ऑप्शन के अंदर जाके आपको क्या करना है, इन्वेंट्री के अंदर जाके यहाँ से जो कॉन्फ़िगरेशन है MRP का, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो डोंट अलाउ आपने कर रखा है, यानी कर नहीं रखा है ये ऑलरेडी, जैसे आप उसको अपडेट करोगे तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिक डोंट अलाउ पे सेट हो जाता है। तो यहाँ पे अलाउ पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको सेव कर देना है। इसके बाद यहाँ से किया मैंने सेव। वापस से अगर मैं बिल बनाता हूँ तो अब ये इस तरह का मैसेज नहीं देगा, अब देगा दूसरी तरह का मैसेज। अगर जैसे मैं एक चार को बिल बनाता हूँ केस के नाम से और यहाँ पे मैंने एंटर किया, एंटर नहीं, ये आपके लिए पहले वो MRP से रिलेटेड मैसेज था, अब ये नेगेटिव स्टॉक इसलिए बता रहा है कि मेरे पास एक चार को आइटम नहीं था। लेकिन अगर मैं इसको जिस डेट को मैंने परचेज किया है, परचेज करने के बाद अगर मैं इसको सेल करता हूँ तो यहाँ पे ये सही तरीके से आप इसका जो सेल की एंट्री आप कर सकते हो। चौदह के बाद में पंद्रह को अगर मैं सेल करता हूँ, पंद्रह तीन डेट मैंने एंटर करी और यहाँ पे केस का मैं बिल बनाना चाहता हूँ और यहाँ पे मैंने पेन सेलेक्ट किया। पेन सेलेक्ट करने के बाद जैसे मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे जैसे पैकेट की जो भी रेट है, मान लो अस्सी रुपये रेट है और आठ रुपये पर पीस के हिसाब से रेट मैं देना चाहता हूँ और इस बिल को अगर मैं सेव करूँगा तो ये इजी तरीके से सेव हो जाएगा, कोई एरर्स नहीं आएगा। तो दोस्तों ये जो MRP वाला जो प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन आपको इस तरीके से करना है। आपको अलार्म में जाके वहाँ पे आपको नेगेटिव स्टॉक नो एक्शन आपको नहीं करना है। उसको कर सकते हो आप वन टाइम के लिए करके आपका बिल सेव कर लो, उसके बाद वापस से उसको चालू कर दो। लेकिन इसका जो एक्चुअल में जो सही तरीका है वो आपके लिए मैंने अभी बताया था कि आपको administration, configuration, features option, inventory tab में MRP का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है और वहाँ पे जो डोंट अलाउ जो लिखा हुआ है वहाँ उसको अलाउ करना है। तो इस तरीके से इसका सॉल्यूशन आप कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना जो ये टेलीग्राम ग्रुप है इसको आप ज्वाइन कर सकते हो अगर आपने नहीं ज्वाइन कर रखा है। और बाकी जो चैनल है, चैनल के बारे में आपको पता है कि मैं ओनली Busy Software की ही वीडियो बनाता हूं और 153 वीडियो मैंने अभी तक अपलोड कर दिए हैं। जितनी भी वीडियो है सारी यूजफुल वीडियो है। अगर आप चैनल पर नए हो और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.